तो नमस्कार, शाम के छह बज चुके हैं। कर्नाटक विधानसभा चुनावों के लिए वोटिंग समाप्त हो गई है। कितना वोट परसेंटेज रहा है ना संकेत, कुछ देर में बताएंगे। हम्म। लेकिन इस समय कर्ना Pakistan से एक अहम खबर आ रही है। Pakistan से आपको बता दें कि जो इमरान खान के वकील हैं, उन्होंने कहा है कि Pakistan वहां पर इमरान खान को टॉर्चर किया गया। ये हिंसाजनक तस्वीरें आप लगातार देख रहे हो, किस तरह से तस्वीरें ऐसे इनकी संख्या बढ़ती जा रही है। उन्होंने कहा है कि मुझे टॉर्चर किया गया, प्रताड़ित किया गया, कुछ ऐसी खुराक भी दी गई जिससे दिल का दौरा पड़ सकता है। और शाह महमूद कुरैशी जो पूर्व विदेश मंत्री है Pakistan के, उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया है। तो क्या स्थिति है जानने के लिए आइए सीधे चलते हैं अपनी सहयोगी कादम्बिनी शर्मा के पास, जो वहां पर इस समय मौजूद हैं और जिन्होंने हमें ये जानकारी भी दी है। कादम्बिनी, इस समय Pakistan में क्या स्थिति?
देखिए, काफ़ी चिंताजनक स्थिति वहाँ पर लगातार बनी हुई है। हम लगातार रिपोर्ट कर रहे हैं किस तरह से वहाँ हिंसा हो रही है और अब इमरान खान को वहाँ पर अदालत ने 8 दिन की एनएबी Remand पर भेज दिया है। 17 मई को उनकी फिर से पेशी होगी। इस बीच आज जब सुनवाई हुई उसके उस वक्त उनके वकीलों ने कोर्ट में ये कहा कि उन्हें बात करने का मौका नहीं मिला इमरान खान से इस पेशी के पहले, तो उन्हें मौका दिया गया बात करने का। उन्होंने जो वकीलों ने बाहर आके बताया उसके मुताबिक इमरान खान ने ये कहा कि उन्हें सीने में दर्द है। उनका ये भी दावा था कि उन्हें इस तरह की इंसुलिन की कोई खुराक दी गई है जिसके कारण स्लो हार्ट अटैक हो सकता है, ये उनका दावा है। उन्होंने और भी टॉर्चर की बात कही। उन्होंने कहा कि उन्हें रात भर वॉशरूम नहीं जाने दिया गया, 3 बजे के बाद से उन्हें कोई खाना किसी प्रकार का कुछ भी नहीं दिया गया, उनको एक बहुत छोटे से गंदे कमरे में रखा गया, सोने के लिए कोई बेड नहीं था बल्कि एक चटाई दी गई। तो ये सारी चीज़ें उन्होंने दावा किया है कि इस तरह से उनको टॉर्चर किया गया। और इस बीच ये भी खबरें आई हैं कि जो हिंसा हो रही है उसमें पेशावर में कम से कम 4 लोग मारे गए हैं, कई घायल हुए हैं। पंजाब में हज़ार से ज़्यादा लोग हिरासत में लिए गए हैं। इस बीच केपीके में खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में सेना को बुलाया गया है। ये भी खबर आ रही है कि Islamabad में भी कानून व्यवस्था को चाक चौबंद रखने के लिए सेना को बुलाया जा रहा है। शाह महमूद कुरैशी, जैसा आपने भी बताया, उनको इस वक्त Islamabad के रेड जोन से पुलिस ने गिरफ्तार किया है। और भी कई जो नेता हैं उनके बारे में भी कहा जा रहा है, जैसे फवाद चौधरी है, उनके बारे में भी कहा जा रहा है कि उनको गिरफ्तार किया जा सकता है। तो कुल मिलाकर एक स्थिति ऐसी बनाने की कोशिश की जा रही है जहां पर इमरान खान के जाने के बाद तो जो उपद्रव हुआ था वो हुआ ही था, उसके अलावा कोई नेता सड़क पर नजर नहीं आए पीटीआई के। लेकिन जो ट्विटर पर भी बहुत बढ़ चढ़ कर बोल रहे थे या अदालत गए थे, उनकी भी गिरफ्तारियाँ हो रही हैं। तो इसका साफ मतलब है कि जो एक टॉप लीडरशिप जो है उसको पूरी तरह से सीन से हटाने की कोशिश है ताकि बाकी जो स्थिति है उसको कंट्रोल में किया जा सके। आर्मी जिस तरह से बुलाई जा रही है तो अब स्थिति जो है वहाँ काफ़ी तनावपूर्ण लग रही है और एक कानून व्यवस्था आर्मी के ज़रिए वहाँ पर करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन क्या हो पाता है और कितना कंट्रोल हो पाता है वो भी देखने वाली बात होगी। निधि,
कादम्बिनी, तमाम तस्वीरें आ रही हैं Pakistan से, लोग जैसे सड़कों पर हैं, पीटीआई के कार्यकर्ता जो समर्थक हैं इमरान खान के वो सड़कों पर हैं। आ, कल ये आंकलन ये हो रहा था कि कब तक ये सस्टेन कर पाएंगे इस तरह का जो उनकी पार्टी की तरफ से कार्यकर्ता, उस लिहाज से क्या आंकलन, क्योंकि आज बड़े अगर उनके और नेता गिरफ्तार किए जा रहे हैं तो इससे जो सरकार या सेना जो है उसकी तरफ से देखा जाए एक बहुत सख्त मैसेजिंग है।
निधि, अगर इफेक्टिवली देखा जाए तो पीटीआई जो पार्टी है वो वन लीडर पार्टी है। इमरान खान के अलावा वहाँ पर कोई भी इस प्रकार का नहीं है जो अगर एक कॉल दे तो लाखों लोग चले आए। इमरान खान को ऑलरेडी अरेस्ट किया जा चुका है। जो बाकी ट्विटर पर ही बोल रहे थे या सोशल मीडिया पर बोल रहे थे, अब धीरे धीरे उनको भी हटाया जा रहा है। बाकी हम उपद्रव देख रहे हैं किस प्रकार का हो रहा है, वहाँ पर एक दूसरे पर आरोप लग रहे हैं। पीटीआई के कार्यकर्ता या नेता कह रहे हैं कि सरकार ने कुछ इस तरह के एलिमेंट्स उनके बीच छोड़ दिए हैं जो हिंसा कर रहा है। दूसरी तरफ सरकार का कहना है कि पीटीआई के जो कार्यकर्ता जो विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं उनमें टेररिस्ट एलिमेंट है। तो इस तरह का आरोप प्रत्यारोप लग रहा है। लेकिन जब सरकार जो है वो एक तरह से आर्मी के सहारे है और कह रही है कि आर्मी पर अटैक नहीं करना चाहिए, तो आप समझ सकते हैं कि वहां पर आखिर हो क्या रहा है। जब कोई भी लीडरलेस मॉब अगर होगा तो उसको कंट्रोल करना एक ज़रूरी चीज़ बताई जाएगी और उसी तरह से कंट्रोल करने की कोशिश की जाएगी। हालांकि अब तक आर्मी ने बहुत ही ज़्यादा संयम बरता है, लेकिन हम देख रहे हैं कि फायरिंग वगैरह की घटनाएं अब हो रही हैं, टीयर गैस वगैरह की घटनाएं हो रही हैं, तो इसको अब कंट्रोल करने की कोशिश होगी और कोई भी ऐसा नेता नहीं होगा जो निकल कर ये कहेगा सड़क पर कि हाँ पीसफुली प्रोटेस्ट करना है, और शांति से प्रोटेस्ट फिलहाल हो भी नहीं रहा है। आगजनी, पत्थरबाजी सब कुछ हो रहा है। निधि
जी, बहुत बहुत धन्यवाद कादम्बनी इस जानकारी के लिए और आपने वहाँ के हालात की हमें जानकारी दी। तो आइए अब रुख करते हैं वापस। अब ये चिंताजनक तस्वीरें हम देख रहे हैं जिस तरह से Pakistan से आ रही हैं। तो संकेत, अब वो एक समय है, कुछ ही देर में एग्जिट पोल के नतीजे सामने आते, रुझान हमें मिल जाएंगे और चर्चाएं और दिलचस्प हो जाएंगी।
बिल्कुल।
लेकिन आपको बता दें, इंतज़ार है। जो कर्नाटक में जो विधानसभा चुनावों के लिए वोटिंग समाप्त हो चुकी है, शाम के छः बज चुके हैं। अब वोटिंग परसेंटेज कितना बढ़ा है, पाँच बजे से छः बजे तक क्या लोगों में उत्साह आया कि जो पिछले बार की जो बहत्तर प्रतिशत के करीब जो वोटिंग हुई थी उतने लोग निकल कर आए भी हैं या नहीं, ये देखना होगा।
हम्म।
और हमारे साथ खास मेहमान हैं आरती जयरथ जी, तो हमारे साथ यहाँ पर स्टूडियो में वरिष्ठ पत्रकार हैं ही।
हम्म।
जेडीएस के नेता हमारे साथ जुड़ेंगे, जफर इस्लाम प्रवक्ता बीजेपी का भी हम इंतजार करेंगे, और wing commander retired Anupama Acharya प्रवक्ता कांग्रेस भी हमारे साथ जुड़ रही हैं। तो अगर आरती जयरथ, आपसे अगर मैं पहला सवाल पूछूं, और मैम इस समय वही सवाल है कि लोग यही जानना चाहते हैं कि हवा किस ओर है, आपका क्या आंकलन?
<laughs> अब जब तीन दिन में नतीजे आ जाएंगे तो अब <laughs> क्या कहना है आज के दिन में।
<laughs> ये ये ठीक बोला। अच्छा, तीन दिन में नतीजे आ जाएंगे और अगले 22 मिनट में एग्जिट पोल आ जाएगा।
एग्जिट पोल्स भी आ जाएंगे, तो अब मैं क्या कहूँ इस <laughs> इसमें।
हाँ
पर
नहीं, लेकिन एक एक यहाँ पर मेन बात यह है कि देखिए ए, एक ओपिनियन पोल्स में एक हवा कांग्रेस की ओर दिख रही थी, लेकिन लास्ट में ये जो बजरंग दल बनाम बजरंग बली टाइप माहौल हुआ, आपको लगता है कि इससे जो राजनीति है कर्नाटक की उस पर कोई प्रभाव या फर्क पड़ सकता है नतीजों पर? ऐसे पूछ देता हूं।
मेरे ख्याल में नतीजों पे नहीं पड़ेगा, क्योंकि मेरे ख्याल में कर्नाटक में जो एंटी इनकम्बेंसी का माहौल बन रहा था वो काफ़ी स्ट्रांग है। पर हाँ, एक चीज़ तो नज़र में आया हमको कि कांग्रेस थोड़ा डिफेंसिव हो गई इसके बाद। ये जब मतलब जिस तरीके से प्राइम मिनिस्टर ने इसको घुमा के you know sort of Hindutva के इशू बना दिया, तो कांग्रेस बैकफुट पे चली गई। तो जिस तरीके से कांग्रेस डोमिनेट कर रही थी नैरेटिव को, जिस तरीके से कांग्रेस आ, मतलब अपना लोकल इश्यूज उठा के अग्रेसिव थी, वो थोड़ा कम हो गया।
अतर भाई, अगर इसको फोन पे ले लीजिए ना, मेरे को वीडियो आने दीजिए।
तो कांग्रेस में ज़रूर फ़र्क पड़ा है, पर मेरे ख्याल में वोटर्स कर्नाटका के काफ़ी मैच्योर हैं, वो बहुत डिसर्निंग हैं, उन्होंने तो फैसले और मुद्दों पे लिए होंगे।
देखिए, बहुत सारी फ्लिप सीट्स भी हैं कर्नाटका में, ये सब कुछ ग्राफिक स्क्रीन पर हैं। निधि जी, जफर इस्लाम जी के पास जाना चाहते हैं क्योंकि एंटी इनकम्बेंसी एक ऐसी चीज है जफर जी जो कि कर्नाटक के संदर्भ में आपने एक के बाद एक सारे ओपिनियन पोल देखे होंगे, पूरी कमेंट्री आपने सुनी होगी। आपकी पार्टी क्यों कॉन्फिडेंट है जफर इस्लाम कि आप ये जितने ओपिनियन पोल्स जो बता रहे थे, और अब मैं नहीं जानता 20 मिनट में और पता चल जाएगा कि एग्जिट पोल क्या कहेंगे, आप क्यों कॉन्फिडेंट हैं कि ये बाजी बीजेपी ने मार ली?
देखिए, तीन चार बहुत महत्वपूर्ण चीजें हैं जो वहां की जनता समझती है, देश की जनता समझती है। और चूंकि कर्नाटक के बारे में बात कर रहे हैं तो देखिए वहां पर जो सरकार, डबल इंजन की सरकार है, उसका इम्पैक्ट आप देखिए, एक फर्क दिखाता हूं कि प्रधानमंत्री आवास योजना या आयुष्मान भारत योजना, ऐसे बहुत सारे जो वेलफेयर स्कीम्स है गवर्नमेंट के, उस जमीन धरातल पे उतरने चाहिए थे। जब कांग्रेस की सरकार थी तो लोगों ने चौवन नाम दे भेजा, सत्रह नाम भेजा या नाम नहीं भेजा। आज बेनिफिशियरीज की लिस्ट में करोड़ों लोग हैं, इसलिए कि जो वेलफेयर की स्कीम है वो आम लोगों तक पहुंचाने का काम हमारी सरकार ने किया, जो कि सरकार जब उनकी थी, कांग्रेस और जेडीएस की सरकार थी, तो वो नहीं कर, उन्होंने नहीं किया था। तो पहली बात ये, आम लोगों में बिल्कुल साफ से देखा जा सकता है कि एक अलग वर्ग है बेनिफिशियरीज का, जो बिल्कुल इस बात को कंफर्म करता है कि हमको सरकारी निजाम से पैसे आए, बेनिफिट्स आए और हम उसके मुस्तहक थे और मुझे मिला। पहली बात। दूसरी बात यह है कि कांग्रेस पार्टी जो एजेंडा उठा के चल रही थी उस एजेंडे में न कोई दम था और न कोई इंटरेक्शन था। वो बार बार गलत चीजों का बयान, गलत बयानी से काम करती थी। जो पार्टी, जिसको पार्टी के बारे में जाना जाता है कि party of fraud and fraudsters, scams and scamsters, उस पार्टी के लोग अगर कहें कि हम हमने किसी और पार्टी के बारे में जो पार्टी में कोई ऐसा दाग नहीं है, ऐसे ऐसे इस तरह की बातें उठे तो आम पब्लिक में वो कहीं ना कहीं लोग बातचीत कर सकते हैं, लेकिन वो वोट वो, वो, वो समझते हैं कि ये पॉलिटिकल मुद्दा बनाना चाहता है, उसका कोई भी फर्क जो है वोटर्स पे नहीं पड़ा। और हमने जो काम किए थे वो हमने दिखाया। जैसे आपको बताना चाहता हूँ कि आप बहुत सारे
ज़फ़र इस्लाम साहब, तो सवाल तो ये उठेगा जो आपने कहा, ठीक है कल्याणकारी योजनाएं, आ, लेकिन जिस तरह से कांग्रेस ने आरोप लगाया 40 प्रतिशत भ्रष्टाचार का, तो फिर प्रधानमंत्री तक ने पचासी प्रतिशत भ्रष्टाचार का आरोप लगाया कांग्रेस पर। तो ऐसा नहीं है कि भ्रष्टाचार पर बात नहीं की और एक जवाबी कार्रवाई हुई बीजेपी की तरफ से, लेकिन जिस तरह से स्थानीय नेता इस बार वहां पर ज्यादा नहीं हावी रहे, प्रधानमंत्री ने धुआंधार प्रदर्शन किया, प्रचार किया, रैलियां की, रोड शो किया, तो एक तरह से ये सवाल भी उठा। और हमारे सहयोगी निहाल किदवई ने बताया पहली बार हुआ है कि स्थानीय नेताओं के बजाय सेंट्रल लीडरशिप ने आकर प्रचार की कमान संभाली।
ऐसा नहीं, देखिए मैंने दो महीने से दो ढाई महीने वहां रहा हूँ, तो इन बात में सच्चाई नहीं है। यह हमारी टीम है और जो भी लोग सक्षम है, जिनकी पॉपुलैरिटी है, जो जमीन में जुड़े हैं, वो सभी लोग जो है वहां काम कर रहे थे। ये बात सही है इसलिए कि आप आदरणीय प्रधानमंत्री जी सबसे पॉपुलर लीडर है देश में, हमारा और हमारा सौभाग्य है कि हमारे पार्टी के हैं, इसलिए हमें उसका पूरा पूरा फायदा मिला। अब देखिए ना रोड शो, आज वहां पर जब रोड शो हुआ था तो 26-27 किलोमीटर जब रोड शो हुआ तो वहां पर लाखों लाख, 10-20 लाख लोग जमा हो गए अपने आप। और इस तरह के लोग नहीं कि कोई आप कहीं बाहर से उसी मोहल्ले और टोले से निकले, पूरे पूरे रोड शो में मैं था और वो उसी मोहल्ले से लोग निकलते जा रहे थे, निकलते जा रहे, और कई जगह पर जो आप जो लोग वहां पर जमीन में चल रहे थे, कई आपके पत्रकार भी होंगे, उन्होंने महसूस किया कि ये ऐसा क्राउड है जो कि यही रहने वाला क्राउड है और वो निकलता जा रहा है और प्रधानमंत्री जी को देखने के लिए। तो उस तरह की लोकप्रियता है और जमीन पर उस तरह का कनेक्ट है, सपोर्ट है, इसलिए कि हमने काम करके देखा है। अब देश प्रदेश को देखिए, हर नंबर पे आप आप देखिए प्रदेश में जब हमारी सरकार आई तो पर कैपिटा इनकम जो है वहां के लोगों की बढ़ गई।
ठीक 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 है सर, ठीक है सर, आपने प्रधानमंत्री आपने प्रधानमंत्री से खूब रोड शोज करवाए, बहुत मेहनत करवाई है, कर्नाटक के आ, आ, जो स्थानीय नेताओं पर निर्भर नहीं रहे।
आप देखिए एफडीआई में सबसे आगे।
हमारे साथ मुझे बताया जा रहा है हमारे सहयोगी निहाल किदवई जुड़ गए हैं, उनके पास जाना जरूरी हो गया। निहाल, आपसे शाम के छह बज चुके हैं, कुछ आंकलन आ पाया है कि वोट परसेंटेज कितना रहा, कितना बेहतर हुआ होगा इस आठ एक घंटे में जो पाँच से छह के बीच का रहा?
देखिए, पाँच बजे का जो हमारे पास औसत आया है वो पैंसठ फीसदी से थोड़ा ज़्यादा है, जो कि बहुत ही बेहतर बताया जा सकता है, बहुत ही अच्छा कहा जा सकता है, क्योंकि पिछली बार भी बहत्तर तिहत्तर फीसदी के आसपास था कर्नाटका का वोटिंग परसेंटेज। तो ऐसे में अगर पाँच बजे पैंसठ फीसदी के आसपास है और ये जो यहाँ चार पाँच बूथ है और इसमें अब भी तकरीबन पचास के आसपास वोटर्स यहाँ मौजूद हैं और ऐसे ही जो दूसरे बड़े बूथ्स हैं वहाँ पर भी इसी तरह से वोटर्स मौजूद है। अब गेट बंद कर दिया गया है क्योंकि छः बजे के बाद किसी को भी यहाँ आने की इजाज़त नहीं है, लेकिन छः बजे से पहले पहले जो लोग भी अंदर आए सबको वोट देने दिया जाएगा और ये सुनिश्चित किया गया है। तो पैंसठ फीसदी अगर पाँच बजे तक होता है तो माना जा सकता है बारह तेरह फीसदी और बढ़ेगा एक घंटे में, क्योंकि और भी बहुत सारे लोग उसमें हैं। लेकिन सबसे बड़ी जो चिंता है वो अर्बन एरियाज़ को लेकर है, बेंगलुरु शहर को लेकर के चिंता है, क्योंकि इस शहर में तक, मैं तकरीबन आधे दर्जन बूथ पे गया था और वहाँ हमें बताया गया था कि तीन बजे तक तीस से पैंतीस फीसदी के आसपास वोटिंग हुई थी, यानी कि बचे हुए तीन घंटे में उन लोगों का आकलन ये था जो बूथ मैनेजर थे उनको इस बात की उम्मीद थी कि शायद बीस से पच्चीस फीसदी लोग और आ जाएंगे वहाँ पे और ऐसे में ये वोटिंग का परसेंटेज काफ़ी बढ़ जाएगा। और यहाँ पे हमें ये देखना है कि जब इस तरह से परसेंटेज बढ़ता है तो किस तरीके से, किस हद तक यह जाता है और कहाँ तक यहाँ पर ये वोटिंग का परसेंटेज बढ़ता है और कितना ये कहाँ तक जा पाता है, क्योंकि चुनाव आयोग के साथ साथ जो दूसरे जितने भी यहाँ पर संस्थाएं हैं, स्वयंसेवी संस्थाएं, सबों ने ये कोशिश की थी कि पूरी कोशिश की जाए कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पोलिंग बूथ पर लाया जाए। तो अब ये देखना है कि जब ये आगे बढ़ता है, तकरीबन सबों को जब वोट देने की, जब ये लोग वोटिंग कर लेते हैं तो ये परसेंटेज कहाँ तक पहुँचता है।
जी, निहाल किदवई ये पूरी रिपोर्टिंग कर रहे थे, उन्होंने दिखाया कि शटर बंद हो गए, यानी कि पोलिंग खत्म, जो लोग अंदर हैं वो वोट डालेंगे। लेकिन पैंसठ प्रतिशत, आरती जी, पैंसठ प्रतिशत पांच बजे तक का मतलब, जैसे कि वो बता रहे थे, अब इसमें एक प्रोविजनल नंबर आएगा, आ, ये अगर 72 पार कर जाता है, मुझे नहीं लगता है कि हमको इस चीज से अंदाजा लगाना चाहिए कोई भी, या राजनीतिक भविष्य तय करना चाहिए इस आधार पर कि कितना पोलिंग परसेंटेज हुआ, क्योंकि हम जानते हैं एक अक्सर कन्वेंशनल विजडम ये होती है कि ज्यादा वोटर आ रहे हैं मतलब सत्ता परिवर्तन की तरफ लहर, लेकिन इसका कोई कोई प्रमाण नहीं है। हमने कई बार देखा है कि वोटिंग परसेंटेज बढ़ी है लेकिन इनकम्बेंसी वापस रहे।
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और मेरे ख्याल में ये वोटर परसेंटेज जो हर इलेक्शन में हम देख रहे हैं कि बढ़ जाता है, खास करके रूरल एरियाज़ में।
हम्म हम्म
एक तो जो हमारे चुनाव हैं वो बहुत कम्पिटिटिव हो गए हैं, तो इस वजह से ना पॉलिटिकल पार्टीज भी अपने लोगों को पोलिंग बूथ्स पे ले जाते हैं।
हम्म हम्म
दूसरी बात, इलेक्शन आयोग ने भी बहुत कोशिश की है कि लोग आएं, अपना वोट डालें, अपना हक।
हाँ। सबसे पहली बात तो चुनाव बुधवार को कराया और ये तो इलेक्शन कमिश्नर ने बोल भी दिया था कहीं लोग छुट्टी मनाने ना चले जाएं, इस वजह से हमने चुनाव एकदम हफ्ते के बीच में रखा है।
बिल्कुल यही यही पर यही हमको देखना है क्योंकि ये खास करके बैंगलोर की के रेजिडेंट्स की तरफ इशारा था, और अब ये देखना है कि बैंगलोर में वोटिंग परसेंटेज बढ़ा है इस वजह से कि उतना ही रहा जितना पहले रहता था, क्योंकि बैंगलोर अर्बन एरिया होने के नाते वहाँ बहुत एपथी होती है, बहुत कम वोटिंग परसेंटेज होता है।
इशारा था हाँ। हाँ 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 हम्म
मैं सिर्फ बता दूं कि हमारे साथ सैयद असलम प्रवक्ता जेडीएस भी हैं और साथ ही अनुमा
आचार्य।
आचार्य भी हमारे साथ हैं, लेकिन एक ब्रेक लेने के लिए कहा जा रहा है, तो एक छोटे से ब्रेक के बाद लौटते हैं।
तो एक बार फिर से आपका स्वागत है। अब सिर्फ तीन मिनट रह गए हैं जब पहला एग्जिट पोल कहीं ना कहीं से तो निधि जी आएगा, और आएगा तो आपको यहां पर दिखेगा और बहुत बढ़िया विश्लेषण भी आपको यहीं मिलेगा। विंग कमांडर अनुपमा आचार्य और सैयद असलम हमारे साथ बने हुए हैं और स्टूडियो में सह निदेशक सीएसडीएस प्रोफेसर संजय कुमार भी हमारे साथ हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत संजय जी। आ, अभी थोड़ी देर में आपके पास आता हूं क्योंकि जो ओपिनियन पोल हम लोगों ने किया था सीएसडीएस के साथ, उसको आज एग्जिट पोल में किस तरीके से देखा जाए, एग्जिट पोल को उस तरीके की तवज्जो दी जाए, आपने ओपिनियन पोल में जो हमने ट्रेंड देखा क्या उसी तरीके का ट्रेंड कंटिन्यू होगा, बहुत कुछ है बात करने को। लेकिन विंग कमांडर अनुपमा आचार्य, अभी थोड़ी देर पहले आपने सुना जफर इस्लाम का यह कहना था कि जो वेलफेयर स्कीम्स हैं राज्य सरकार की, केंद्र सरकार की, वो लोगों के स्नेह में तब्दील हुई, रोड शो में दिखी और उसका प्रभाव वोटिंग में भी पड़ेगा। आपकी टिप्पणी।
देखिए संकेत जी, ये जो कांग्रेस जीतने वाली है इसकी इबारत आज नहीं, अक्टूबर में लिखा गई थी जब भारत जोड़ो यात्रा कर्नाटक में आई थी और मैं कर्नाटक में उस समय थी जब एंट्री हुई थी और उसके बाद के पांच दिनों तक। तो मुझे ये कहना है कि लोग उसे पसंद नहीं करते जो अपनी भव्यता दिखा के, अपनी तारीफ करवा के, अपना प्रचार करे। लोग उसे पसंद करते हैं जो उनकी बातें लेकर आंदोलन करे, जो उनकी बातों पर बोले। तो वो राहुल गांधी जी ने किया है और विकास आंकड़ों से नहीं होता, विकास को आप आंकड़ों से नहीं परखते, लोगों के एहसासों में होता है विकास, उनकी आत्मा में होता है, उनके, उनको दिखता है वो विकास जो नहीं हुआ। यहाँ तो 40% सरकार है उनके एहसासों में। और इसी तरह से जो लोकल वोकल वाली बात है, तो नंदिनी को अमूल से झगड़ा करवाना, मतलब उसका एक मुद्दा बनाना वो है। तो जो आंकड़े कहते हैं, आप आंकड़ों में कुछ गिना देते हैं तो मैं भी गिना देती हूँ कि किसानों की आत्महत्या के मामले में ये प्रदेश दूसरे नंबर पर आया है। तो इस तरह से आंकड़ों की जो बातें करते हैं ये, क्योंकि एक शेर आपने सुना होगा कि जमहूरियत एक तर्ज हुकूमत है कि जिसमें बंदों को गिना करते हैं, तौला नहीं करते। और यही भारतीय जनता पार्टी का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि वो लोगों को, हर एक को एक ही चश्मे से देखती है, उनकी अपनी जो खूबियां हैं उसे बिल्कुल नहीं देखती। और इसी कारण से आज बीजेपी के जो बूथ थे वहां पर देखा है कार्यकर्ता जो है मक्खी उड़ा रहे थे। बेसिक समस्याएं जो है, मूलभूत समस्याएं, दक्षिण बेंगलोर में पीने का पानी।
अनुमा, ये ये बहुत महत्वपूर्ण, बिल्कुल ये बहुत महत्वपूर्ण चुनौती किसी भी राजनीतिक दल की होती है कि लोग घरों से निकलकर वोट करने आए और पाँच बजे तक तो पैंसठ प्रतिशत मतदान हुआ है। अब एक घंटे में कितना और बड़ा होगा, क्योंकि तमाम राजनीतिक दलों की इच्छा यही रहती कि लोग आएं और निकल के वोट करें। एक सवाल सईद असलम से पूछ लेते हैं, जेडीएस के हैं। असलम, आप लोगों का क्या क्या किंग मेकर बनना चाह रहे होंगे, किस तरह से आंकलन है, जेडीएस का परफॉर्मेंस कैसा रह सकता है?
निधि जी, मैं आपको बता दूं, कर्नाटक इलेक्शंस जो था वो लोकल इलेक्शन था। बीजेपी और कांग्रेस दोनों नेशनल एजेंडा पे इलेक्शंस कर रहे थे, बट लोकल मुद्दे बिल्कुल बात ही नहीं किए थे। मैं बता दूं आपको, बीजेपी के खिलाफ एक जबरदस्त लहर चल रही थी, चाहे वो एंटी इनकम्बेंसी की हो या करप्शन चार्जेस की हो, इन्फ्लेशन, अनएम्प्लॉयमेंट, ये सारे चीज ये इस सारे बीजेपी के खिलाफ चल रहे थे। बीजेपी ने एक भी लोकल इशू पिकअप नहीं किया था। वो आ, सा, उनका एजेंडा सारा सांप्रदायिक द्वेष और सांप्रदायिक पोलराइजेशन, कम्युनल पोलराइजेशन पे चल रहा था। और मैं आपको बता दूं, कर्नाटक जो है एक वेल एजुकेटेड, सेंसिबल और इमोशनल, कर्नाटक की जनता बहुत इमोशनल, सेंसिटिव और एजुकेटेड है और कम्युनल पोलराइजेशन को एकदम रिजेक्ट किया है कर्नाटक की जनता ने। और मैं आपको
चलिए देखते हैं, दो अब देखते हैं तेरह तारीख को जनता का फैसला तो तब सामने आएगा। संजय जी आपसे बस कुछ ही देर में तो आ जाएंगे हमारे सामने पोल, लेकिन इस समय आपका क्या क्या आभास है आपको?
इस वक्त आभास, क्योंकि कोई एग्जिट पोल नहीं आए उसके हिसाब से मैं कोई अनुमान नहीं लगा रहा, लेकिन आप देखें तमाम ओपिनियन पोल्स आते रहे हैं पिछले अगर महीने भर की बात करें या पिछले सात दिनों की बात करें, ये ज़रूर है कि उनके आधार पे आज का अनुमान नहीं लगाया जा सकता, क्योंकि अगर हम मौसम का उदाहरण देके बताएं तो दो मई दो मई को अगर बारिश हो रही थी तो ये मानना कि दस मई को भी बारिश होगी ये तो हम कह नहीं सकते, बीच में चीज़ें बदल गई हैं। लेकिन फिर भी जब बरसात का मौसम होता है तो कई दिनों तक थोड़ी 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 झिम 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 करके बारिश होती रहती है। मुझे लगता है कर्नाटक में कुछ ऐसा ही था, बरसात सा था का मौसम है और वो कांग्रेस के पक्ष में मुझे कहीं ना कहीं दिखाई पड़ता था। भले ही धीमी हो गई होगी बारिश या तेज हो गई है पता नहीं, लेकिन मुझे लगता है अभी भी हवा कांग्रेस के पक्ष में मुझे दिखाई पड़ती है।
लेकिन बिन मौसम बरसात भी होती है, जैसे कि अभी कुछ दिनों पहले दिल्ली में हमने उत्तर उत्तरी इलाकों में देखी, तो कहीं ऐसा ना हो कि हल्की फुल्की बारिश से लोग उम्मीद लगा लें और बाद में पता चले कि मानसून तो आया ही नहीं।
हाँ बिल्कुल, इसकी भी गुंजाइश है, इसी के लिए सस्पेंस बना रहेगा संकेत। और मुझे लगता है जो जो तमाम एग्जिट पोल आएंगे अभी एक के बाद एक, जिसका विश्लेषण हम करेंगे, उससे शायद दर्शकों के लिए कुछ और स्पष्ट हो चीजें।
बहुत खूबसूरती से आप दोनों ने बरसात से वोटों को जोड़ा है। एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, उसके बाद हम और अहम जानकारियां लेके वापस आएंगे।
तो ये आंकड़े आपके स्क्रीन पर हैं, आप देख सकते हैं। दो एग्जिट पोल सामने आ गए हैं। एक एग्जिट पोल जो है वो बता रहा है, ये है पी मार्क का, पिचासी से 100 भारतीय जनता पार्टी के लिए, कांग्रेस के लिए करीब 94 से 108, चौरानवे से 108, जेडीएस 24 से 32 और अन्य 2 से 6। बहुमत का आंकड़ा 113 है, कुल सीटें 224। टीवी नाइन भारतवर्ष और पोल स्ट्रैट का जो सर्वे है वो दे रहा है बीजेपी को 88 से 98 के बीच में और कांग्रेस को 99 से 109 के बीच में। एक और आ गया, ये है मेट्रीज एजेंसी जी न्यूज का सर्वे, जो कि बीजेपी को थोड़ा और कम दे रहा है। एक एक करके जैसे कि आप देखें ये सर्वे बीजेपी का आंकड़ा कम करते चले जा रहे हैं और ये जी न्यूज का सर्वे जो है वो कांग्रेस पार्टी को 103 से 118 दे रहा है, यानी कि ये जो तीसरा सर्वे है इसके हिसाब से कांग्रेस की पूर्ण बहुमत की सरकार कर्नाटक में बन सकती है और जेडीएस अगर साथ आ जाए तो फिर कहना ही क्या। लेकिन अगर आप इन सभी आंकड़ों को देखें तो उसमें एक चीज जो स्पष्ट रूप से समझ में आ रही है वो ये है कि लगातार हर एग्जिट पोल में कांग्रेस को एक बढ़त दिखाई दे रही है और अगर वो इस पे इंप्रूव कर लें या जेडीएस का साथ पा जाएं, जैसे कि 2018 में प्रोफेसर कुमार आ गया था, उनको साथ मिल गया था, तो शायद उनकी सरकार बन सकती है। तो आपको लगता है कि आपकी जो फाइंडिंग्स थी और ये शुरुआती जो एग्जिट पोल्स हैं ये कुछ मेल खा रहे हैं?
संकेत, हमें लगता है दर्शकों को लोग स्पष्ट करना चाहिए, हमारा जो सर्वे था वो अप्रैल के आखिरी वीक में किया हुआ था, अट्ठाईस तारीख तक।
हाँ करेक्ट, बजरंग बली नहीं हुआ था तब तक।
उसके बाद चीजें बदलती हैं, बजरंग बली तब तक नहीं आए थे।
हाँ
आप जी न्यूज मैट्रिक्स एजेंसी का देखिए, ये लगातार इन्होंने दो तीन चार बार सर्वेस किए और जहां तक मुझे याद है कि लगातार ये सर्वेज में बीजेपी को आगे दिखा रहे थे।
हाँ हाँ
अब इनके सर्वे में कांग्रेस आगे होंगे, इन एग्जिट पोल में कांग्रेस आगे होंगे, तो इनके हिसाब से भी लग रहा है चीजें बदल रही हैं।
हम्म हम्म
कुल मिला के ये तीनों का निचोड़ तो यही है कि कांग्रेस कम से कम दो कदम तो आगे दिखाई पड़ रही है, कम से कम एग्जिट पोल के अगर हम नतीजों को, एग्जिट पोल के अनुमान को एक कोई डायरेक्शन माने तो।
हाँ ये हाँ
और ये सईद असलम को पूछ लेती हूँ, जेडीएस के हैं, किस तरह से इनकी सीट्स हैं यहाँ पे आपको बता दूं। महा जी
एक और आया है, एक एक चीज निधि जी ये बता दें, न्यूज नेशन का एक सर्वे आया है, इसके हिसाब से बीजेपी सरकार बना रही है 114 और कांग्रेस जो है वो महज छियासी ही पा रहे हैं। ये इसको जैसे अंग्रेजी में कहा जाता है आरती जी आउटलायर, ये बाकी जो सब एक ट्रेंड दिखा रहे हैं, ये न्यूज नेशन सीजीएस वाला सर्वे एकदम ही कुछ रिवर्स गियर में गाड़ी चला दी इन्होंने।
और दिखा रहा है।
हाँ, यहाँ पर यहाँ पे बीजेपी को ये ये अपने आप में काफी इंटरेस्टिंग है जो डेवलपमेंट है। मैं ये पूछना चाह रही थी, जो महाबारी में विजयपुरा में एक जगह सीट ऐसी है जहाँ पर जेडीएस ने पहले ही अपनी जो अपना जो उम्मीदवार था उसको रिटायर कर दिया था कांग्रेस के पक्ष में, तो जो हवा है उसका भी इससे क्या अनुमान होता है? आ, सईद असलम, आप भी क्या बोलेंगे जो एग्जिट पोल आ रहे हैं सामने?
देखिए, एग्जिट पोल जो आ रहे हैं उसमें दिखा रहा है कि हंग असेंबली, लेकिन हमारा परफॉर्मेंस इससे बेटर रहेगा। हम डेफिनेटली इससे बेटर परफॉर्म करेंगे। और आप देख सकते हैं आपका वोटर टर्नआउट भी जो है, जो हमारे सात और आठ डिस्ट्रिक्ट में जो है बेहतरीन वोटर टर्नआउट हुआ है। और अगर आप देखेंगे तो वहां पे रामनगर जो हमारा आ, आ, सबसे बड़ा सबसे बड़ा ताकत है, वहां पे ऑलरेडी 80-81% पोलिंग हुआ है।
जी।
और आप बैंगलोर रूरल में देख लीजिए, मंड्या में, चिकबल्लापुर, कोलार और मैसूर, ये सारे डिस्ट्रिक्ट्स में जहाँ पे हमारा स्ट्रांग होल्ड है वहां पे voter turnout more almost 79 to 80 percent चल रहा है।
चलिए, इस जानकारी के लिए कि वोटर टर्नआउट कहीं 80 प्रतिशत से भी ज्यादा हुआ है, ये अच्छा है। जफर इस्लाम साहब, आप क्या, आपका क्या आकलन जो ये एग्जिट पोल हमारे सामने आए हैं?
देखिए, अगर अगर मैं आपका ध्यान थोड़ा सा 2018 के इलेक्शन में ले जाता हूं, जब उसके एग्जिट पोल आए थे और उस वक्त जो जो प्रोजेक्टेड सीट्स दिखाए गए थे, सीट्स दिखाए गए थे बीजेपी के लिए और कांग्रेस पार्टी के लिए, अगर उस पर आप एक नजर डालें तो दिखाएंगे आपकी कांग्रेस वहां बहुत आगे दिखती थी और बीजेपी 70, 80, 85 में ज्यादा से ज्यादा 90 दिया था किसी ने। लेकिन इवेंचुअली क्या हुआ था आपको ये पता है कि 104 सीटें हमारी आई थी, कांग्रेस 80 पे सिमट गई थी और सैंतीस सीटें जो है वो जेडीएस को आएगी। इस बार मेरे हमारे जो अनुमान है, ये अभी आंकड़े हैं, मैं किसी के किसी के पर टीका टिप्पणी नहीं करूंगा जो उनका सर्वे है, हमारे हमारे हिसाब से जो हमारा फीडबैक है और जो हमने जमीन पे काम किया उसके हिसाब से मुझे लगता है कि बहुमत जो है उससे हमें 10-15 सीटें आगे आएंगी, बेहतर होगा पूर्ण बहुमत से, लेकिन इस तरह की जो परिस्थिति दिखा रही है वो बिल्कुल नहीं लगती है।
मतलब 125।
बल्कि जेडीएस का मुझे लगता है कि वो 24 से, मुझे लगता है 125 और 130 के बीच में 128 का नंबर मुझे लगता है जो आंकड़ों के हिसाब से मुझे लगता है 127 28 सीटें आनी चाहिए हमें, और जेडीएस जो है वो 20 के नीचे सिमट जाएगी और उसी हिसाब से कांग्रेस भी नीचे आएगी।
जफर इस्लाम साहब, अब अपनी पार्टी के बारे में सोचिए, आप अपनी पार्टी के बारे में सोचिए, जेडीएस के बारे में मत सोचिए। आप अपनी पार्टी के बारे में कितने सीट आएंगे आप वो सोचिए, जेडीएस कितना लेगा वो तेरह तारीख को सबको पता लग जाएगा।
अरे
आप अपनी पार्टी कितने सीट निकालेगी वो बोलिए, जेडीएस के बारे में मत सोचिए।
अच्छा चलिए चलिए ठीक है, ये देखिए अभी अभी
अरे भाई ये ये मैं आपसे मैं आपसे कोई जिरा नहीं कर रहा हूँ, आप अपने 500 कह दीजिए, 224 को मुझे कोई कोई एतराज नहीं। आप मैं आप, आप मैं ये बता रहा हूँ, अगर हमारे 127 28 होगी तो आपके 24 25 जो 32 दिखा रहे वो नहीं रहेंगे, आप नीचे टिप
अच्छा एक और एक और सर्वे आया। जफर जफर जी, सैयद असलम जी और जफर जी आप इंतजार करें, आ, विंग कमांडर आचार्य के पास भी जाएंगे। एक और सर्वे आया है, ये है सुवर्णा न्यूज जन की बात सर्वे, और इसमें भी इसमें भी भारतीय जनता पार्टी को एक नैरो लीड दिखाई जा रही है, लेकिन रेंज बहुत ज्यादा दे दी है प्रोफेसर कुमार, ये रेंज कुछ समझ में नहीं आई, चौरानवे से शुरू करके 117, मतलब ये ये तो बहुत ही सेफ खेल गए।
नहीं, मुझे लगता है उससे बड़ी बात यह है कि छः बजे तक पोलिंग हो रहा है और आपको साढ़े छः बजे सारे आंकड़े आपके स्क्रीन पर आने लगते हैं, मतलब इन्होंने जिस टीवी के लिए किया वो सारे आंकड़े आ गए।
हाँ। हाँ। हाँ।
बहुत कुछ करना पड़ता है, विश्लेषण करना पड़ता है, आंकड़ों को जमा करना पड़ता है। तो इस बात का हमें ध्यान रखना चाहिए कि ये ज़्यादातर आंकड़े शायद तीन चार बजे तक के लिए हुए होंगे, तभी आप पूरे आंकड़ों को प्रोसेस कर करके दिखा सकते हैं।
हाँ।
और इसी कारण कि कुछ लोग जो कुछ एजेंसियां बड़ा फासला ले रही हैं, क्योंकि जो हम कहते हैं कि सेफ प्ले करना, कि थोड़ा सेफ करें।
हम्म। हाँ। हम्म। हाँ।
और एग्जैक्ट नंबर तो मुझे लगता है कि इतना प्रिसीजन किसी ना तो पोल में है, ना एग्जिट पोल में है, ना ओपिनियन पोल में है, तो कुछ ना कुछ फासला देना चाहिए।
हाँ। पर इतना फासला चौरानवे से 117,
हाँ, इत, बिल्कुल दोनों कहीं ना कहीं इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि आप इतना बड़ा फासला ना दे दें जिससे भ्रमित करने, बेसिकली एक तरह से दर्शकों को हम भ्रमित कर रहे हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
चौरासी से लेकर के अगर आप कहें 120, मतलब मैं उदाहरण के तौर पे कह रहा हूं, तो कहीं ना कहीं आपका मामला अटकने की गुंजाइश रहेगी और आप कहेंगे कि हमारा एग्जिट पोल सही था।
बिल्कुल। हाँ।
नहीं, पर संकेत, ये एग्जिट पोल्स का महत्व सिर्फ ये है कि उनसे एक ट्रेंड पता चल जाता है।
हाँ हाँ। एक ट्रेंड पता चलता है। हाँ।
मेरे ख्याल में आंकड़े तो बहुत मुश्किल है और हमको बाद में जब आप पोल क्या बोलते हैं आप, पोल ऑफ पोल्स बोलते हैं ना, जब आप एवरेज लेते हैं तो उससे एक ट्रेंड पता चल जाएगा कि कांग्रेस के पक्ष में जा रही है हवा कि बीजेपी के पक्ष में।
हम्म। हम्म। हम्म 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 हम्म
और जो ग्राउंड रिपोर्ट्स आ रहे थे वो तो साफ दिख रहा था कि कांग्रेस के पक्ष में हवा है।
बिल्कुल।
अब कितना ये हवा कहाँ जाके रुकती है वो हमको तेरह तारीख
और अगर यहाँ पे देख
और कितनी हवा है?
को, और कितनी हवा है वो तेरह तारीख को पता चलेगा।
मतलब वो तो कांग्रेस विंग कमांडर आचार्य, जिस तरीके से कांग्रेस का आकलन था कि आप तो बिल्कुल एक जिसे कहते हैं ना साइक्लोन, आंधी की चक्रवाती तूफान की तरह अपने आप को प्रिडिक्ट कर रहे थे, ऐसा तो ये कोई भी एग्जिट पोल आपके लिए नहीं बता रहा है। हाँ, कुछ कुछ आपको लीड जरूर दिखाए हुए हैं, लेकिन उतना ही बीजेपी को भी लीड में दिखाए हुए हैं।
संकेत जी, बड़ा सहम सहम कर एक एग्जिट पोल जो है वो बिल्कुल बैलेंस में आपने दिखाए हैं हमको, तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि मैं तो बिल्कुल सेटल नहीं होती 130 से नीचे, और हम देखेंगे जब नतीजे आएंगे तो आप और हम सब रहेंगे ही सामने, क्योंकि कर्नाटक की जनता एक तो साक्षर है, दूसरे IT में कर्नाटक हब रहा है।
<laughs>
कर्नाटक ऐसे लोगों का प्रदेश है जो अपना विचार अपनी सोच रखते हैं, और उन्होंने पहले ये तो एक और बात यह है कि कांग्रेस वैसे भी जब बीजेपी की सरकार थी तो भी कांग्रेस को 38% वोट मिले थे जो बीजेपी से ज्यादा थे। तो इस सहमे सहमे जो ये आए हुए हैं एग्जिट,
लेकिन 2019 के लोकसभा में बीजेपी इक्यावन पर थी, इक्यावन प्रतिशत, यह भी एक आंकड़ा है।
ठीक है, ठीक है, गलतियां होती हैं, लोग उनको बदल लेते हैं। लोकतंत्र की यही तो खूबसूरती है कि वो अगर किसी को एक बार पसंद करता है तो वो अगर काम ना करे तो उसे उतार भी सकता है, क्योंकि इस सरकार ने, भारतीय जनता पार्टी ने अपने काम के ऊपर कहाँ वोट मांगे हैं। दिन भर कांग्रेस की चुगली करके, कांग्रेस को बुरा बोल के, बजरंग बली करके, सांप्रदायिकता करके, और कल तो सुप्रीम कोर्ट से फटकार भी लगी है कि गृह मंत्री ने चुनावी सभाओं में जो बात की है, तो आप ये देखिए उन्होंने वोट किस चीज पर मांगे हैं। तो लोग न्याय करते हैं, न्याय करेंगे।
अनुमा, लेकिन लेकिन जो एक चूक अनुमा, अभी अगर हम देखें पांच सर्वे में दो बीजेपी को आगे बढ़ दिखा रहे हैं और तीन अगर कांग्रेस को आगे दिखा रहे हैं, ऐसे में जो जिस तरह से संजय में समझा रहे थे, ये थोड़ी देर पहले के हैं, जो आंकलन हो जाता है दो तीन बजे तब के, बहुत महत्वपूर्ण होता है किस तरह से आंकलन किया जाता है, लेकिन एक चूक मानी जा रही थी कांग्रेस की तरफ से, जिस तरह से मैनिफेस्टो में बजरंग दल के ऊपर कार्रवाई की बात कह दी, उसका भी असर शायद इसमें हो या ना हो, आपको लगता है वो जीत और बेहतर हो सकती थी कांग्रेस की अगर वो चूक नहीं होती तो?
ढाई साल पोस्टिंग पर रही हूँ बेलगाम में, मतलब कर्नाटक में, और लोगों को जानती हूँ। वो ऐसे इस तरह की चीजों पर अपना ओपिनियन नहीं बनाते। तो कर्नाटक के लोग हनुमान जी के का अगर गलत इस्तेमाल प्रधानमंत्री ने किया और धार्मिक भावनाएं उन्होंने आहत की हैं तो दूसरों, दूसरी तरफ से लोगों ने समझा होगा, उस तरह से नहीं समझा जिस तरह से प्रधानमंत्री समझाना चाहते थे। तो हम निश्चिंत रहते हैं कि ये जो ओपिनियन पोल है इनसे बेहतर रिजल्ट आएगा, और 130 से कम में तो मैं खुद सेटल नहीं हो रही हूँ।
नहीं, लेकिन ये एक बड़ी विचित्र सी स्थिति है प्रोफेसर कुमार और आरती जेरथ। कांग्रेस 130 लिए चली आ रही है, बीजेपी भी 130 लिए चली आ रही है, कुल सीटें 224 हैं, तो ये दोनों मिला करके 260 ला रहे हैं। वहां जेडीएस जे नहीं, वहां जेडीएस भी कह रहा है कि हम भी बढ़त हासिल करेंगे।
जेडीएस के लिए जगह ही नहीं है।
तो कहां से कर लेंगे भाई, कोई पांच पांच सौ सीटें थोड़ी हैं, 224 ही हैं।
ये सब कहने की बात है। और जब एग्जिट पोल्स आते हैं तो आप देखा होगा कि कोई पॉलिटिकल पार्टी एग्जिट पोल को मानने को मानने को तैयार नहीं है और सब कहते हैं कि तेरह तारीख को आप चौंक जाएंगे जब uh, सही आंकड़े आएंगे, क्योंकि कुछ और uh, चित्र नजर आएगा।
हम्म हाँ।
और आरती, मुझे ये भी लगता है आरती जी कि जब तेरह तारीख को सुबह नौ बजे दस बजे तक कहेंगे कि अभी थोड़ा और इंतजार कीजिए, अभी आगे जब काउंटिंग होगा तब देखिएगा कि ये
हाँ।
ये तो बैलेट पेपर्स हैं।
हमारे पक्ष में कैसे चीजें बदलती हैं। तो ये तो दावे और करना मुझे लगता है राजनीतिक पार्टियों का अधिकार है या उनका कर्तव्य है, तो वो करते रहते हैं जब तक जीत हार का फासला फैसला ना हो जाए।
आप आप ये मानते हैं कि ये जो आंकड़े अभी जैसे कांग्रेस के पक्ष में जो आंकड़े आए हैं, ये सब एग्जिट पोल्स के, ये वो फिगर आपके सामने स्क्रीन पर हैं। कांग्रेस वाला जरा दिखा दें, जेडीएस नहीं, कांग्रेस दिखाते हैं। तो कांग्रेस अगर आप देखेंगे, पहले बीजेपी, फिर कांग्रेस और उसके बाद जेडीएस, मेरे ख्याल इसी श्रृंखला में हमारे ग्राफिक्स बने हुए हैं। तो ये कांग्रेस है। तो प्रोफेसर कुमार, ये कांग्रेस के आंकड़े हैं, इसमें कहीं भी आप ये नहीं देख रहे हैं, एक है बस जी न्यूज का पोल जो कि अपनी रेंज में कांग्रेस को पूर्ण बहुमत दिखा रहा है कि ऐसा हो सकता है। वहीं पर बीजेपी के साथ भी लगभग ऐसी ही चीज, लेकिन एक कंसिस्टेंसी दिखाई दे रही है सब पोल्स में, वो है जेडीएस के लिए कि उनको 20-22 पे समेट के रख दिया है।
देखिए, मुझे लगता है जो कहते हैं कि सारे पोलस्टर्स जो हैं जिन्होंने एग्जिट पोल किया है, ये तो दिखाई पड़ रहा है कि मुकाबला एक तरफा नहीं है। ऐसा नहीं कि चुनाव एक तरफा था और एक पार्टी के पक्ष में बिल्कुल बड़ी हवा दिखाई पड़ती है। तो सारे जो कहते हैं सेफ सेफ प्ले करना, दोनों पार्टियों के लिए जो रेंज दे रहे हैं, कोई बड़ी रेंज दे रहा है, कोई दोनों पार्टियों के बीच जो अंतर है वो कम दिखा रहा है।
हम्म हम्म हम्म
और मुझे लगता है इसके आधार पर आश्चर्य की बात है कि कोई भी पोल वोट शेयर का अंदाज नहीं दे रहे। वोट शेयर देखने से कुछ और चीजें स्पष्ट होती, लेकिन अल्टीमेटली मुझे लग रहा है अगर इन पोल्स को देखते हुए कि शायद एक तरफा चुनाव तो बिल्कुल ही नहीं है।
हम्म हम्म
और बिल्कुल जो मुद्दे कौन से चले वो एक बहुत अहम पहलू होता है इन चुनावों का, क्योंकि जिस तरह से पहले तमाम जो दोनों राजनीतिक दल बीजेपी कांग्रेस की तरफ से तमाम वायदे किए गए, महिलाओं के लिए वायदे किए गए, सिलेंडर योजनाएं, राहत राशि, तमाम चीजें की गई, लेकिन संजय जी क्या एक हमें वो भी बाद में पता लग सकता है कि कौन से मुद्दे चले होंगे या कौन से नहीं चले होंगे, या बाद के सर्वे में सामने आएगा?
आ, मुझे लगता है ये एग्जिट पोल में तो इन सब चीज़ों का आकलन कर पाना मुश्किल है। जो मैं कह रहा था बड़ा चैलेंज है। सुबह से पोलिंग हो रही है और आप साढ़े छः बजे एग्जिट पोल के आंकड़े दे रहे हैं, तो तमाम तरह के जो सवाल हैं वो नहीं पूछे गए पूछे जा सकते ऐसे एग्जिट पोल में। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि अगर आपने कुछ कायदे से अध्ययन किया तो इन सब चीज़ों का भी पता चलेगा।
और मैं कह सकता हूं कि सीएसडीएस जहां मैं काम करता हूं उस ट्रेडिशन में हम लोग पोस्ट पोल करते हैं। आज के बाद हम दो तीन दिनों तक सर्वेक्षण कर रहे हैं, उसके आधार पर हम कुछ आकलन करने की कोशिश करते हैं कि कौन से मुद्दे चले, कौन से मुद्दे नहीं चले। मुझे नहीं लगता कि कोई भी एग्जिट पोल के विश्लेषण में इन चीज़ों का वर्णन किया जाएगा। कम से कम अभी हमें दो तीन घंटों में इसका पता चलेगा।
बिल्कुल, जो हमारे तमाम सहयोगी जब जी जी।
पर एक चीज मैं कहना चाहती हूँ कि देखिए, ये अगर पॉलिटिकली देखा जाए तो कांग्रेस तो दो साल से ये इलेक्शंस की प्रिपरेशन कर रही है, दो साल से ये 40 परसेंट कैंपेन चला रही है बीजेपी के खिलाफ, है ना।
हम्म
अगर कांग्रेस ने दो साल में ऐसा मूड नहीं बनाया लोगों में कि एक तरफा हवा हो उनके पक्ष में, तो फिर कहीं ना कहीं कांग्रेस में कमी है ना, ऑर्गेनाइजेशनल वीकनेस है कि वो नहीं बना पाए ऐसा ऐसी हवा जो जो बीजेपी कर सकती है, मतलब हमने देखा है और और प्रदेशों में जो बीजेपी कर पाती है ये कांग्रेस नहीं कर पा रही है।
हम्म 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 हवा नहीं बना पाते। आप जाते हैं पीक करते, हाँ हाँ। हम्म
और हालांकि कर्नाटक में उनके दो लोकल लीडर्स हैं, स्ट्रांग लीडर्स हैं, उनकी ऑर्गेनाइजेशन भी अभी जिंदा है, बाकी प्रदेशों के जैसे नहीं है।
हम्म हम्म एक एक महत्वपूर्ण सवाल मैं यहां पर आप लोगों से भी पूछूंगा और जफर इस्लाम साहब से पूछा जाए। जफर इस्लाम जी, ये आपको लगता है कि ये आंकड़े और ज्यादा स्पष्ट होते शायद कांग्रेस के पक्ष में अगर बजरंग दल बनाम बजरंग बली ना हुआ होता? इन आंकड़ों पे आप इस कंट्रोवर्सी का कितना प्रभाव देख रहे हैं, क्योंकि स्लॉग ओवर्स में इसी पर बैटिंग हो रही थी।
देखिए देखिए, जाहिर है उन्होंने एक लूज डिलीवरी दी, उसका फायदा तो जाहिर है होगा, इसलिए कि वो बिल्कुल जनता में जाके वो बातें चिपक गई और जनता ने उस बात को महसूस किया, खास के जो जहां उनका एक तरह का जेडीएस और कांग्रेस का प्रभाव ज्यादा है वोकिलंगाज में, और वहां पर वोकिलंगाज के एरिया में, खास के उस एरिया में ज्यादा इसका जो है उनको जो उस इस बात को रिसेप्टिवनेस सबसे ज्यादा वहां देखा गया, तो इसका फर्क तो पड़ेगा। इसलिए मैं कह रहा था कि जेडीएस बहुत जो चौदह दिखा रहे हैं, वो मुझे लगता है वो सही नंबर दिखा रहे हैं, सिमट जाएगी पंद्रह चौदह पंद्रह में। कांग्रेस की भी सीटें वहां पर कम होंगी जो पिछले बार आई थी उससे कम होंगी, और जो वोकिलिंगास के जो यंग जनरेशन जो है वो पूरे तौर से मूव हो गए हैं बीजेपी में, इसलिए उसका बड़ा फायदा जो है बीजेपी को होने वाला है। तो मुझे लगता है कि अगर आप एक एब्सोल्यूट नंबर में देखें तो मुझे उस, उस पूरे चीज को ध्यान में रखते और भी बहुत सारे एनालिसिस किए हैं, और उस पूरे एनालिसिस को अगर ध्यान में रखते हुए देखता हूं तो मुझे लगता है कि 125 से 130 सीटों के बीच में भारतीय जनता पार्टी को आएगा, और उसका फायदा उनके गलत प्रचार करने से, उनके लोगों का कॉन्फिडेंस उनके इसमें नहीं रहने से, हमारे लीडर्स का लोगों में कनेक्टिविटी बहुत स्ट्रांग है, उसका हमें एडवांटेज मिलेगा। और साथ साथ हमने जो काम किया जमीन पे, उस बेनिफिशियरीज जो हैं उनके उनकी वजह से हमें बहुत ज्यादा फायदा होगा।
जी बिल्कुल, आपका आकलन बिल्कुल, तो बीजेपी का आकलन ये है कि उनको और फायदा होने वाला है, जितनी सीट्स दिखाए हैं उससे और बेहतर प्रदर्शन रहेगा।
ये बिल्कुल साफ दिख रहा है।
कांग्रेस के अपने दावे हैं, जेडीएस के अपने दावे हैं, लेकिन बहरहाल हमें ब्रेक लेने के लिए कहा जा रहा है, लेकिन विश्लेषण का सिलसिला NDTV India पर जारी रहेगा। तो फिलहाल नमस्कार।